हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Success Gk Raj में। आज के वीडियो में हम महत्वपूर्ण टॉपिक भारत के ऐतिहासिक स्थल, इमारतें और किले, इसके अलावा निर्माणकर्ताओं के नाम के बारे में जानेंगे। अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी होगा। चलिए शुरू करते हैं भारत के ऐतिहासिक स्थल और निर्माणकर्ताओं, किलों और इमारतों के नाम। फर्स्ट क्वेश्चन, मेहरानगढ़ किला का निर्माण किसने करवाया था? राव जोधा ने मेहरानगढ़ किला का निर्माण कराया था। जोधपुर के शासक राव जोधा ने 12 मई चौदह को इस किले की नींव रखी और महाराजा जसवंत सिंह ने 1638 से 78 तक इसे पूरा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणथंभौर किला कहाँ स्थित है? यह है सवाई माधोपुर, राजस्थान में स्थित है। शक्तिशाली रणथंभौर किला भारतीय राज राज्य राजस्थान के प्रमुख शहर सवाई माधोपुर के पास रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के भीतर स्थित है। वह पचपन में यह वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आमेर का किला किसने बनवाया है? राजा मान सिंह प्रथम ने आमेर का किला बनवाया। आमेर का किला का निर्माण शुरुआती सोलहवीं शताब्दी के में राजा मान सिंह ने की थी। हालांकि इसके निर्माण में को इसे पूरा सवाई जयसिंह द्वितीय और राजा जयसिंह द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुंभालगढ़ का किला किसने बनवाया था? आंसर है राणा कुंभा। कुंभालगढ़ का किला राणा कुंभा ने बनवाया था। यह राजस्थान के पहाड़ी किलों में शामिल एक विश्व विरासत स्थल में से एक है। इसे पंद्रहवीं शताब्दी में राणा कुंभा ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्ट विलियम का निर्माण किसने करवाया था? आंसर ईस्ट इंडिया कंपनी ने फोर्ट विलियम का निर्माण करवाया था। ऐतिहासिक स्वरूप का निर्माण वर्ष सोलह सौ छियानवे से पंद्रह सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी के मध्य ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने करवाया था। इस किले का नाम इंग्लैंड के राजा विलियम तृतीय के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण महाराजा सवाई सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। हवा महल भारतीय राज्य राजस्थान की राजधानी जयपुर में एक राजसी महल है। इसे सन सत्रह सौ निन्यानवे में राजस्थान के जयपुर बड़ी चौपड़ पर महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था।
Next question, Maharaja palace Mysore palace कहाँ स्थित है? कर्नाटक के मैसूर में महाराजा पैलेस मैसूर पैलेस स्थित है। कर्नाटक में मैसूर के केंद्र में स्थित यह वहाँ के राजा का महल है, जो देश की सबसे शानदार संरचनाओं में से एक है। इसे अम्बा विलास के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति भवन के वास्तुकार कौन हैं? राष्ट्रपति भवन के वास्तुकार एडविन लैंडसियर हैं। इसका निर्माण एडविन लैंडसियर ने किया था। कहा जाता है कि राष्ट्रपति भवन पहले वायसराय का पैलेस था आज़ादी से पहले, और निर्माण का आरंभ 1912 में से 1931 में पूरा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। बुलंद दरवाजा भारत के उत्तर प्रदेश प्रांत में आगरा शहर से 43 किलोमीटर दूर फतेहपुर सीकरी नामक स्थान पर स्थित एक दर्शनीय स्मारक है। इसका निर्माण अकबर ने पंद्रह सौ इकहत्तर एडी में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? यूपी उत्तर प्रदेश लखनऊ में स्थित है। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ भारत में एक इमामबाड़ा परिसर में है, जिसे सत्रह सौ चौरासी में लखनऊ के नवाब आसफ उल दौला ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुतुब मीनार का संस्थापक कौन है? कुतुब मीनार का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक है, जो कि गुलाम राजवंश का है। गुलाम राजवंश के कुतुबुद्दीन ऐबक ने एडी ग्यारह सौ निन्यानवे में मीनार की नींव रखी और यह नमाज अदा करने के अदा करने के पुकार लगाने के लिए बनाई गई थी और इसकी पहली मंजिल पर नमाज अदा करने की पुकार लगाई जाती है। Next question, gateway of India का डिजाइन किसने तैयार किया था? जॉर्ज वी टेट ने गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन तैयार किया था। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण ग्यारह सौ निन्यानवे में तब शुरू किया गया जब इंग्लैंड के राजा जॉर्ज पंचम और उनकी पत्नी रानी मेरी भारत आए थे। मुंबई बंदरगाह पर स्मृति पत्र के रूप में इसका निर्माण वास्तुकार जॉर्ज वी टेट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार मीनार कहाँ स्थित है? चार मीनार तेलंगाना के हैदराबाद में स्थित है। चार मीनार का निर्माण पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में कुतुब शाही वंश के पांचवें शासक मोहम्मद कुली कुतुबुद्दीन शाह ने करवाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक स्तंभ किसने बनवाया था? अशोक स्तंभ सम्राट अशोक ने बनवाया था। अशोक स्तंभ को सम्राट अशोक ने 250 ईसा पूर्व में बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? विजय स्तंभ चित्तौड़ के राजस्थान में स्थित है। महाराजा कुंभा द्वारा निर्मित विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ किले के परिसर के अंदर स्थित एक नौ मंजिला मीनार है, जिसे 1440 ईस्वी में मुस्लिम शासक अलाउद्दीन खिलजी खिलजी ने राजपूतों की जीत के उपलक्ष्य पर बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताजमहल के वास्तुकार कौन हैं? ताजमहल के वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी हैं। ताजमहल के वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी थे। वह एक फारसी वास्तुकार थे जो ताजमहल के मुख्य वास्तुकार थे। इसका निर्माण सोलह से सोलह सौ तिरपन ईस्वी के बीच हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अढ़ाई दिन का झोपड़ा का निर्माण किसने करवाया था? इसे अढ़ाई दिन का या ढाई दिन का झोपड़ा भी कहते हैं। इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। अढ़ाई दिन का झोपड़ा राजस्थान के अजमेर में स्थित है। यह एक मस्जिद है, यहाँ टाइप में गलती हो गया है। इसका निर्माण मोहम्मद गौरी के आदेश पर उसके सेनापति कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ निन्यानवे में करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक गौरी का गुलाम था और ये गुलाम राजवंश।